राधे राधे भक्तों, आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। क्या हुआ जब मरते हुए श्री कृष्ण से मिले हनुमान जी? भक्तों, पवन पुत्र हनुमान को रामायण का प्रमुख पात्रों में से एक माना जाता है, जिन्होंने रामायण युद्ध के साथ साथ Mahabharat युद्ध में भी अपनी अहम भूमिका निभाई। क्या आप जानते हैं कि द्वापर युग में मरते हुए श्री कृष्ण से मिलने आए थे? भक्तों, ऐसे माना जाता है कि त्रेता युग में भगवान श्री राम अयोध्या समाधि लेकर जाने लगे हनुमान जी को अंत तक चिरंजीवी रहने का वरदान दिया, जिसके चलते हनुमान जी ने त्रेता युग के बाद द्वापर युग में श्री कृष्ण की लीलाओं में उनके साथ थे। Mahabharat के युद्ध में अर्जुन के रथ पर ध्वजा के रूप में रथ की रक्षा की, जिससे कि अर्जुन की शक्ति और गुना बढ़ गई, क्योंकि हनुमान जी के होने के कारण अर्जुन के रथ को किसी भी दिव्य अस्त्र से नष्ट नहीं किया जा सकता था। इसके अलावा हनुमान जी का वर्णन कई जगह मिलता है, जहाँ पर उन्होंने गदाधारी भीम के अहंकार को चकनाचूर कर दिया। वहीं कुछ ये भी मानते हैं कि Mahabharat के युद्ध समाप्त हो जाने के बाद 36 वर्ष जब भगवान श्री कृष्ण देह त्याग कर बैकुंठ धाम जा रहे थे, तब हनुमान जी से उनसे मिलने आए। लेकिन मित्रों, ये सत्य नहीं है। हनुमान जी में साधना और भक्ति की शक्ति इतनी प्रबल थी, वो सांसारिक मोह माया से परे थे। साथ ही उनको ये भली भांति ज्ञान था कि श्री कृष्ण भी भगवान भी राम की भांति ही श्री हरि विष्णु का अवतार हैं, और वे ये भी जानते थे कि भगवान श्री कृष्ण ने पृथ्वी पर अवतार लिया है, जिससे पूर्ण करके पुनः अपने धाम को जा रहे थे। हनुमान जी को ये ज्ञान था कि भगवान विष्णु ना तो कहीं आते हैं ना कहीं जाते हैं, बल्कि वो तो अपने भक्तों के हृदय में वास करते हैं। इसलिए जब श्री कृष्ण अपनी देह त्याग कर रहे थे तो हनुमान जी दुखी भी नहीं थे और उनकी आंखों में आंसू भी नहीं निकल रहे थे। ऐसा माना जाता है सब कुछ त्याग कर भक्ति में लीन तब उनसे एक आंतरिक शक्ति प्राप्त होती है, जिससे वो सदैव भगवान के संपर्क में रहता है। कहा जाता है कि हनुमान जी भी सदैव संपर्क में रहते हैं। इस तरह हम कह सकते हैं कि हनुमान जी अंतर मन में भगवान सदैव रहते हैं। भक्तों, अब तक हमने आपको बताया कि हनुमान जी कैसे श्री कृष्ण की मृत्यु के समय उनके पास न रहकर भी उनके साथ थे, लेकिन क्या आप जानते हैं द्वापर युग में ऐसा समय भी आया था जब श्री कृष्ण को हनुमान जी ने से सहायता लेनी पड़ी। कथा के अनुसार एक बार भगवान श्री कृष्ण के बड़े भाई और शेषनाग के अवतार बलराम जी को अपने बल पर ज्यादा ही घमंड हो गया था और बलराम जी अनावश्यक रूप से अपने बल का प्रदर्शन करते रहते थे, जैसे वो अपने हाथों से बड़े से बड़े पर्वत को उठाकर फेंक देते। साथ ही वो कई बार बिना अस्त्र के युद्ध राक्षसों की से किया करते थे। कहते हैं बलराम को ऐसा करते देख श्री कृष्ण बहुत चिंतित रहने लगे और कृष्ण ने यह निर्णय लिया कि बलराम के इस घमंड को तो तोड़ना होगा।
क्योंकि वो जानते थे बलराम जी का क्रोध और घमंड संसार के लिए सही नहीं है, वो स्वयं शेषनाग के अवतार हैं। तब उन्होंने बलराम का घमंड तोड़ने के लिए हनुमान जी को आमंत्रित किया और श्री कृष्ण ने उन्हें सारी बात बताई। श्री कृष्ण सहायता करने के लिए तैयार हो गए। इसके बाद हनुमान जी वहां से चले गए और वानर का रूप धारण करके द्वारिका के एक वन में जा बैठे, जहाँ कई प्रकार के फलों के वृक्ष लगे थे। उसमें से जा जाकर फूल खाते पेड़ों को उखाड़कर फेंकने लगे और आवाज आवाज सुनकर पहरेदार वहां आ गए। देखा अचंभित हो गए और बूढ़े वानर ने पूरे अवन को तहस नहस करके रख दिया। जब पहरेदार ने उन्होंने भगाने का प्रयास किया, लेकिन वानर रूपी हनुमान जी वहां से जा ही नहीं रहे थे। एक फूंक मारकर उन्हें हवा से उड़ा दिया, जिससे पहरेदार डर के बलराम जी के पास जा पहुंचे और सारी बात बता दी, जिसे सुनकर बलराम जी क्रोधित हो गए और अपनी गदा उठाकर उपवन की ओर चले जाते हैं। जहां पहुंचकर बलराम जी को देखते हैं, ये देखते हैं कि ये बूढ़ा वानर वन के वृक्ष में बैठकर फल खाता है और बलराम जी से कहता है, वानर आपको अपने प्राण प्रिय हैं तो आ यहाँ से चले जाओ, नहीं तो मैं तुम्हारा वध कर दूंगा। इस पर हनुमान जी उनसे कहते हैं, श्रीमान मेरा अपराध क्या है, आप क्यों मेरे प्राण लेना चाहते हैं? तब बलराम जी कहते हैं, तुमने मेरे उपवन को तहस नहस कर दिया है, जो फल तुम खा रहे हो वो मेरे हैं। इस पर हनुमान जी कहते हैं, ना ये वृक्ष आपका है, ना ये फल आपके हैं, यहाँ तक कि धरती भी ये वृक्ष लगे हुए हैं वो भी आपके नहीं हैं, स्वामी ये स्वयं है बलराम।
ना ही किसी और के हो सकते हैं, बल्कि इसके।
ये बातें सुनकर बहुत ज्यादा गुस्से में आ गए और अपनी गदा से प्रहार करने लगे, जिसके उत्तर में हनुमान जी ने अपनी गदा से प्रहार करने लगे, जिसके बाद दोनों के बीच भयंकर युद्ध आरंभ हो जाता है। प्रहार को या तो अपनी गदा से रोक देते थे या तो हाथों से। बलराम जी का ये अनुभव होता है कि जिस वानर से वो युद्ध कर रहे हैं वो कोई आम वानर नहीं है, बल्कि कोई मायावी वानर है, जिससे बलराम वानर का मारने के लिए अपना हल ले जाते हैं, जिसे देखकर हनुमान जी समझ जाते हैं कि बात उनके हाथ से निकल रही है, अब बलराम को रोकना ही होगा। यदि वो अपने ही हल से हनुमान पर प्रहार करते हैं तो उससे पूरे संसार का विनाश हो सकता है। इसके बाद हनुमान जी श्री कृष्ण का ध्यान करते हैं। तब भगवान श्री कृष्ण वहां प्रकट होकर बलराम जी के प्रहार का निष्क्रिय करते हैं। यह देखकर बलराम जी उनसे कहते हैं कि श्री कृष्ण तुमने ये क्या कर दिया, देख नहीं रही हो, उद्दंड वानर ने ये पूरा उपवन नष्ट कर दिया। इस पर श्री कृष्ण कहते हैं कि ये उपवन की गति वानर के कारण नहीं हुई, बल्कि तो आपके क्रोध और घमंड के कारण हुआ है, जिससे आप उद्दंड वानर कह रहे हैं वो स्वयं महाबली हनुमान है। जिसके बाद हनुमान जी ने अपने स्वरूप में आ जाते हैं, बलराम से क्षमा मांगते हैं। ये बातें सुनकर बलराम को आत्मग्लानि होती है। भक्तों, अगर आज की स्टोरी आपको पसंद आई हो तो।
तो आपका अति धन्यवाद। आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें और मेरे चैनल में अगर आपको मेरी जरा सी भी स्टोरी पसंद हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखें। जय श्री राधे।